साथियों, अब देश की अर्थव्यवस्था अपनी डावाडोल स्थिति से बाहर निकलकर तेजी से पारदर्शी होने की तरफ बढ़ रही है। 2014 से पहले देश उस स्थिति में था जब ईमानदारी से टैक्स देने वालों की कमाई की बैंकों में अपनी मेहनत का पैसा जमाने करने वालों की कोई कदर नहीं रह गई थी। पब्लिक मनी प्राइवेट वेल्थ बन गया था और जिनके पास जनता के पैसे की रक्षा करने की जिम्मेदारी थी, वही जनता के पैसे को लुटाने में लगा हुआ था। हालत ये हो गए थे कि हमारा मध्यम वर्ग अपनी जिंदगी भर की कमाई जिन बैंकों में रखता था, वो सत्ताधारी कांग्रेस की निजी तिजोरी बन गए थे। जनता का पैसा घोटालेबाजों को एक के बाद एक लोन के तौर पर बांटा जा रहा था, लुटाया जा रहा था। साथियों, मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं मालूम है? देश के साथ कांग्रेस ने जो गंभीर विश्वासघात किया, उसे बार-बार, और मैं आपसे आग्रह करता हूं, उसे बार-बार कहा जाना, बताया जाना आवश्यक है। भाइयों और बहनों, आजादी से लेकर साल 2000 तक, 2008 तक, 2008 तक यानी 60 साल में बैंकों ने 18 लाख करोड़ रुपए का लोन दिया था। ये याद रखना आप, देश आजाद हुआ तब से लेकर के 2006 तक 18 लाख करोड़ रुपए का लोन दिया गया था। लेकिन 2008 से लेकर 2014 तक सिर्फ 6 साल में लोन का आंकड़ा बढ़कर के 52 लाख करोड़ हो गया। यानी 60 साल में 18 लाख करोड़ रुपया और कांग्रेस शासन के आखिरी 6 साल में 34 लाख करोड़ रुपया। अब मैं आपको बताता हूं ये कैसे किया जाता था। साथियों, उस समय देश में लोन लेने के दो तरीके होते थे। एक तरीका था कॉमन प्रॉसेस, जिससे लोन मिलता था, और दूसरा तरीका था जिससे लोन मिलता था, उसे कहते थे कांग्रेस प्रॉसेस।
भाइयों और बहनों, कॉमन प्रॉसेस में आप बैंक से लोन मांगते थे, जबकि कांग्रेस प्रॉसेस में बैंकों को मजबूर किया जाता था अपने घोटालेबाज दोस्तों को लोन देने के लिए। कॉमन प्रॉसेस में आपको 10 या 20 लाख रुपए का लोन मिलता था, जिससे आप अपना घर बनाते थे, अपने बच्चों के लिए एजुकेशन लोन लेते थे, जबकि कांग्रेस प्रॉसेस में सैकड़ों हजारों करोड़ का लोन सिर्फ एक फोन कॉल पर मिल जाया करता था। अगर आप कॉमन प्रॉसेस से लोन मांगने बैंक जाते थे तो आपसे बैंक सवाल करता था, गारंटी के लिए आपसे दस्तावेज मांगता था। वहीं जो लोग कांग्रेस प्रॉसेस और कांग्रेस की फोन बैंकिंग के जरिए लोन लेना चाहते थे, वो नामदार का एक फोन ही काफी था। इसके बाद कोई सवाल नहीं पूछे जाते थे। इतना ही नहीं, अगर आपने कॉमन प्रॉसेस से लोन लिया है तो आपको हर हाल में लोन चुकाना ही पड़ता था। लेकिन अगर आपने कांग्रेस प्रॉसेस से लोन लिया है तो आपको एक लोन चुकाने के लिए दूसरा लोन मिलता था और दूसरे को चुकाने के लिए तीसरा लोन मिल जाता था और अंत में सारा पैसा हजम कर जाने की भी छूट थी। साथियों, इस पूरे तंत्र का नुकसान क्या हुआ पता है? उन बैंकों में जहां हमारे गरीब, नौकरी पेशा, किसान और मध्यम वर्ग के लोगों का पैसा जमा होता है, उन्हें बदहाल, बेहाल और कंगाल होने की स्थिति में पहुंचा दिया गया था। ये निश्चित तौर पर ही बहुत ही भयावह स्थिति थी। और अगर 2014 में मैंने इस राज को खोल दिया होता तो अंदाजा लगाइए देश की अर्थव्यवस्था का क्या हुआ होता। बिना कोहराम मचाए हमने धीरे धीरे इस स्थिति को बदला। हमने कांग्रेस प्रॉसेस वाली बैंक की व्यवस्था पर लगाम लगाई और उसका नतीजा हुआ कि जिन बैंकों से लगातार हजारों करोड़ रुपए जा रहे थे, अब बैंकों में हजारों करोड़ रुपए वापस आ रहे हैं।
मैं आपको ये जानकारी देना चाहता हूं कि इंसॉल्वेंसी और बैंक्रप्सी कानून बनने के बाद तीन लाख करोड़ रुपए बैंकों और देनदारों का वापस आ चुका है। तीन लाख करोड़ छोटा आंकड़ा नहीं है जी। अगर पहले की सरकार रहती तो ये भी लूट लिया गया होता। और हम अभी रुके नहीं हैं, ये प्रक्रिया निरंतर चल रही है।